Elvish भाई का सिस्टम हैंग हो रहा है क्या? अरे यार, सुनवाई टल गई। शिकायतकर्ता बोल रहा है कि मेरी जान को खतरा है और खबरें आ रही हैं कि भैया आपकी मुश्किलें बढ़ सकती हैं। एल्विश भाई, ये क्या हो रहा है? कौन सी मुश्किलें बढ़ेंगी? चलिए आप लोगों को भी बता देते हैं। जैसा कि हम सब जानते हैं कि Elvish Yadav पर कुछ समय पहले एक मामला दर्ज हुआ था जिसमें उन्होंने एक गाना शूट किया था और उसमें रेयर प्रजाति के सांपों का इस्तेमाल हुआ था, जिसके बाद उनके खिलाफ मामला दर्ज किया गया था। और इसी मामले में मंगलवार को गुरूग्राम कोर्ट में स्टेटस रिपोर्ट जमा होनी थी, लेकिन सुनवाई टल गई। और पीपल फॉर एनिमल संस्था के जो सदस्य हैं saurabhgupta, उनकी तरफ से कोर्ट में अर्जी लगाई गई थी, लेकिन अब जो मामला है उसकी सुनवाई टल गई और अगली सुनवाई 28 मार्च को होगी। और यहाँ पे जो शिकायत करता है saurabhgupta, उन्होंने बताया कि भैया मेरी जान को खतरा है और उन्होंने अपनी जान को खतरा होने की आशंका जो है वो यहाँ पर जताई है। उन्होंने कोर्ट को गोपनीय पत्र लिखा है और सुरक्षा की यहाँ पर उन्होंने गुहार लगाई है कि भैया मुझे सिक्योरिटी दी जाए, मेरी जान को खतरा है। कौन से गाने में ऐसा हुआ था जिसमें उन्होंने सांप का इस्तेमाल किया था? आपको नहीं याद तो चलिए याद कराते हैं। साल 2023 में आप गायक फाजिलपुरिया को तो जानते होंगे और एल्विश यादव को तो आप लोग जानते ही होंगे। उनका एक गाना लॉन्च हुआ था जिसमें रेयर प्रजाति के सांपों का इस्तेमाल किया गया था और इस पूरे गाने में 20 सांपों का इस्तेमाल किया गया था, जिसमें से जो 6 सांप थे वो रेयर प्रजाति के थे, या आप कह लीजिए ऐसी प्रजाति के थे जिन पर बैन लगा हुआ है, जिनके इस्तेमाल पर रोक है। और इस पर आपत्ति जताते हुए जो पीपल फॉर एनिमल संस्था है उन्होंने गुरूग्राम पुलिस में शिकायत दर्ज करवाई थी। और यहाँ पर कहा गया था कि बिजनेस मेथड से इस्तेमाल किया गया है इस सांपों का, यानी कि जो पीपल फॉर एनिमल संस्था के सदस्य हैं saurabhgupta, उनकी तरफ से उन्होंने अपनी शिकायत में ये कहा था कि जो गायक है फाजिलपुरिया और एल्विश यादव है, उनके गानों में सांपों का बिजनेस मेथड से इस्तेमाल किया गया है। और उन्होंने यानी कि एनिमल वेलफेयर बोर्ड और प्रशासन ने वीडियो शूट करने की परमिशन भी नहीं दी थी, ना उनसे परमिशन ली गई थी और ना ही वन विभाग को कोई जानकारी दी गई थी। फिर पुलिस की तरफ से Elvish Yadav पर कार्रवाई नहीं की गई तो saurabhgupta ने ये जो मामला था वो दर्ज करवाने के लिए कोर्ट का दरवाजा खटखटाया। लेकिन बात की जाए कि अब इस मामले पर अपडेट क्या है, इस मामले पर अपडेट ये है कि सुनवाई होनी थी जो टल गई है और सुनवाई होगी 28 मार्च को। और यहाँ पर जिन्होंने शिकायत की saurabhgupta, उनका कहना है कि मेरी जो जान है उसे खतरा है। उन्होंने अपनी जान आ, मतलब बताया है कि आशंका जताई है कि मेरी जान को खतरा है और उन्होंने कहा है कि भैया मुझे यहाँ पर सिक्योरिटी दी जाए। फिलहाल इस मामले पर यह अपडेट है जो हमने आपको पहुँचाया। आपको क्या लगता है कि क्या सच में Elvish Yadav की जो मुश्किलें हैं वो बढ़ जाएंगी और सिस्टम हैंग होता हुआ नजर आएगा? आपका क्या कहना है वो हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा और तमाम ऐसे और जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहिएगा।